हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो स्वागत है जी आप सबका एक नई वीडियो में। उम्मीद करूंगा आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे और Canada आने की तैयारी में होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे जी कोर्सेज के बारे में। देखिए बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आ रहे हैं आजकल के कौन सा कोर्स लेके आए या आ, मतलब कि एक साल का कोर्स लेके आए, दो साल का लेके आए, PR के लिए क्या एक साल का कोर्स काफ़ी है या नहीं। तो ये सारी की सारी जो डिटेल है इस वीडियो में शेयर करेंगे। तो चलिए जी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं जी Canada के PR प्रोसेस की। देखिए जब भी हम एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स आते हैं, हमारे पास नॉर्मली दो पाथवे होते हैं PR लेने के लिए। सबसे पहला एक्सप्रेस एंट्री, वो उन लोगों के लिए वैलिड रहता है जिनके पास एटलीस्ट एक साल का एक्सपीरियंस है। वो एक साल का एक्सपीरियंस Canada में भी हो सकता है, वो एक साल का एक्सपीरियंस बैक कंट्री में भी हो सकता है, जहां से भी आप आ रहे हैं। तो उस कंट्री में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है और आप पॉइंट कैलकुलेट करते हैं, अगर आपकी मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मीट हो जाता है, देन आप एलिजिबल हो जाते हैं। आप एक्सप्रेस एंट्री में अपनी फाइल जो है लॉन्च कर सकते हैं। लॉन्च कर सकते हैं। PR लेना ना लेना वो कट ऑफ के ऊपर डिपेंड है। करंटली 500 के आसपास कट ऑफ जा रही है, जो कि एक बड़ा मतलब के पॉइंट नंबर है। तो हर किसी के वो जो पॉइंट्स हैं वो ईजिली नहीं बनते हैं। और सेकेंडली जो प्रोग्राम आता है जी, जो नॉर्मली हम लोग जहां से PR अपनी लेते हैं वो होते हैं जी PNP प्रोग्राम्स। देखिए बहुत सारे और भी प्रोग्राम्स हैं, अटलांटिक इमिग्रेशन है, रूरल एंड नॉर्दर्न इमिग्रेशन है, लेकिन जो नॉर्मली है express entry and PNP programs. PNP programs हर किसी प्रोविंस का अलग है, Manitoba का, सस्केचुअन का, अल्बर्टा का, ऑन्टारियो का, हर किसी प्रोविंस का अपना एक डिफरेंट प्रोग्राम है, हर किसी की अलग रिक्वायरमेंट है। अगर मैं स्पेशली Manitoba की बात करूं, क्योंकि मैं Manitoba में रहता हूं, तो Manitoba में ये आ, मतलब कि सिनेरियो है जी कि अगर आप चाहे एक साल का कोर्स है चाहे दो साल का कोर्स है, उसके बाद में आपको छः महीने का काम करना पड़ता है किसी भी एम्प्लॉयर के साथ में, किसी भी कैटेगरी की जॉब वो हो सकती है, नो मैटर आपके फील्ड की जॉब है या नहीं भी है, बस जॉब होनी चाहिए एक जेन्युइन एम्प्लॉयर के साथ में। उसके बाद में आप एलिजिबल हो जाते हैं, आप पॉइंट्स कैलकुलेट करते हैं। नॉर्मली जो लोग डायरेक्टली यहाँ पे आके मतलब के PR यहाँ पे आके स्टडी करते हैं, उनके पॉइंट्स मीट हो जाते हैं। तो आप अप्लाई करते हैं जी अपनी नॉमिनेशन के लिए छः महीने का एक्सपीरियंस गेन करने के बाद में। उसके बाद में आपका जो PR का प्रोसेस है, PR की फाइल है, वो स्टार्ट हो जाती है। तो यहाँ पे स्टडी के पहले ये सिनेरियो जो मैंने बताया है आपको, इसलिए बताया है कि जो हम स्टडी करते हैं आके वो कहीं ना कहीं PR लेने के लिए ही करते हैं, ठीक है जी। अब एक साल का कोर्स सफिशिएंट है या नहीं, ये चीज़ को समझाता हूँ आपको।
एक साल का कोर्स किया, एक साल का पीजीडब्ल्यूपी मिलेगा। दो साल का कोर्स किया, तीन साल का पीजीडब्ल्यूपी मिलेगा। अब दो साल का जो लोग कोर्स करते हैं वो टेंशन फ्री होके यहाँ पे आके रिलैक्स होके बैठ सकते हैं कि कोई नहीं, एक साल लगेगा, दो साल लगेंगे या मैक्सिमम तीन साल लगेंगे, PR हो जाएंगे। लेकिन जिन लोगों के पास एक साल का वर्क परमिट रहता है जी स्टडी करने के बाद में, उन लोगों की जो टाइम लाइन है वो कहीं ना कहीं लिमिटेड हो जाती है। तो कहीं ना कहीं आपको जो आपका एम्प्लॉयर है वो बहुत ही जेन्युइन ढूंढना चाहिए। यहाँ पे टिप्स दे रहा हूँ मैं एक तरह की आपको कि अगर आप एक साल का कोर्स लेके आ रहे हैं तो आप आसानी से अपना PR का प्रोसेस कैसे कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले जब आपको जॉब ढूंढनी है, आप स्टडी तो कर ही लेंगे, एक साल की स्टडी हो गई ख़त्म, उसके बाद में आपको जॉब चाहिए PR के लिए, जो कि सबसे क्रूशियल है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जो आपका एम्प्लॉयर है आपकी PR के लिए, राइट। तो जब भी आपको इंटरव्यू में बैठना है या फिर जॉब ढूंढनी है, आपको ये चीज़ चेक करनी है कि बाय चांस आपका वर्क परमिट एक्सपायर होने वाला हो गया, कि आपने पीएनपी लगा दी, आपको नॉमिनेशन आ गई या नॉमिनेशन नहीं आया, उसके बाद में आपका अगर PR को प्रोसेस को ज़्यादा टाइम लग रहा है और आपका जो वर्क परमिट है एक्सपायर होने वाला है, तो आपका जो एम्प्लॉयर है वो आपकी हेल्प कर सकता है आपका जो वर्क परमिट है एक्सटेंड करवाने के लिए। समझ रहे होंगे आप मेरी बात को कि अगर आपका जो वर्क परमिट है वो एक्सपायर हो रहा है और आप किसी एम्प्लॉयर के साथ में काम कर रहे हैं, देन एम्प्लॉयर्स के पास वो अथॉरिटी होती है कि वो आपका वर्क परमिट एक्सटेंड करवा दे इमिग्रेशन को बोल के। कुछ डॉक्यूमेंटेशन होती है, कुछ छोटी सी फीस होती है वो पे करके। अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपकी जो जॉब है वो आपकी PR में कितनी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस रखती है। लेकिन अगर आपको आपका जो एम्प्लॉयर है वो एग्री नहीं करता या आपके रिलेशंस उनके साथ अच्छे नहीं हैं, देन उसके बाद में जी आपको जो बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। आइदर आपको एल एम आई ए लेना पड़ेगा जो कि फ्रॉड मार्केट है। To be very frankly Canada में L M I A genuine way में लेना इज़ बहुत ही बड़ा टास्क। अदरवाइज आपको बहुत ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे अगर आपके पास हैं, देन फिर तो कोई बात ही नहीं है, फिर आप एल एम आई ए ले सकते हो, देन आपका जो क्लोज वर्क परमिट है वो एक्सटेंड हो जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप पैसे नहीं खर्च करना चाहते, फालतू की मनी आपके पास नहीं है, देन एक अच्छा एम्प्लॉय ढूंढिए, उससे पहले ही बात करके रखिए कि भाई मेरे पास एक साल का वर्क परमिट होगा। और हाँ, एक चीज़ यहाँ पे मेंशन कर दूं कि तीन से चार महीने हमें अप्लाइड स्टेटस में लग जाते हैं। हमने आज अपनी स्टडी ख़त्म की, हमने दो तीन दिन बाद जब हमारी ट्रांसक्रिप्ट आई, रिजल्ट आया, हमने वर्क परमिट अप्लाई कर दिया। एटलीस्ट तीन से चार महीने लगते हैं उसको आने में, लेकिन हम काम जो है वो अपना आज ही स्टार्ट कर सकते हैं जिस दिन हमने अप्लाई कर दिया।
तो जो वर्क परमिट है वो तो जिस दिन आएगा उस दिन से स्टार्ट होगा एक साल के लिए, लेकिन ये जो ड्यूरेशन लगेगी उसकी प्रोसेसिंग टाइम के लिए वो हमारा बोनस हो गया। तीन से चार महीने लगे तो हमारा जो चार महीने का एक्सपीरियंस है वो हमने गेन कर लिया और वो हमारा एक्स्ट्रा हो गया। तो मे भी आप मान के चल सकते हैं कि आपका डेढ़ साल का वर्क परमिट आपको मिल गया। तो अगर तो जी आप एक साल का कोर्स लेके आना चाहते हैं, आपको बहुत अच्छा एम्प्लॉयर ढूंढना चाहिए। अगर आप दो साल का मतलब के लेटर लेके आना, दो साल का कोर्स लेके आ रहे हैं, एम्प्लॉयर तो फिर भी ढूंढना पड़ेगा क्योंकि नॉमिनेशन उसके थ्रू ही आपको मिलेगा, जॉब ऑफर अगर आपको देगा। लेकिन कहीं ना कहीं दो साल वाले जो कोर्सेज होते हैं उनके पास तीन साल का वर्क परमिट रहता है, उनके लिए थोड़ा सा वो लोग फ्री रहते हैं। जो लोग एक साल का लेके आ रहे हैं वो थोड़ा सा टाइमलाइन में बाउंडेड सा हो जाते हैं कि आपको उसी टाइम फ्रेम के बीच में सब कुछ करना है। तो उम्मीद करूंगा जी कि आपको मतलब थोड़ा सा आइडिया हो गया होगा। अब ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप क्या मतलब कि क्या करना चाहते हैं। एक चीज़ और आपको यहाँ पे मेंशन कर दूं कि करंटली जो सिनेरियो है, एक साल का कोर्स सफिशिएंट है, चार से पाँच महीने वर्क परमिट आने को लग रहे हैं, तकरीबन डेढ़ साल को आपको मतलब कि वर्क परमिट जो है वो मिल जाता है। It's a sufficient time. आने वाले दिनों में क्या होगा मैं कुछ नहीं कह सकता, बहुत सारे क्वेश्चंस ये आ रहे थे तो मैंने सोचा आपके लिए ये वीडियो बनाऊं। हाँ, हर एक केस जो है वो डिफरेंट होता है, मैंने पहले भी बोला, किसी के बैचलर्स की होती है, किसी के मास्टर्स की होती है, तो उनके जो पॉइंट्स हैं, किसी के आइल्स का स्कोर बहुत अच्छा होता है, तो हर एक केस डिफरेंट होता है। अगर आपको भी अपना जो केस है, अपना सिनेरियो है मुझसे डिस्कस करना है, Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली आप मेरे को मैसेज कीजिए, थोड़े ही टाइम में नॉर्मली मैं आपको आ, मतलब कि रिप्लाई कर देता हूँ। आपका कोई भी जो केस होगा Manitoba के रिगार्डिंग, Canada के रिगार्डिंग, PR के regarding, study visa, no matter कौन सा क्वेश्चन है, आप मुझे डायरेक्टली रीच कीजिए, हम बात कर सकते हैं, आपकी हेल्प करने के लिए हमेशा मैं तैयार बैठा हूँ। तो उम्मीद करूंगा जी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी प्लीज़ इसको लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें।